हेलो इन्वेस्टर्स, कल Yes Bank के क्वार्टर वन रिजल्ट्स आए और शानदार रिजल्ट्स आने के चलते कंपनी के शेयर पे हमें 11 परसेंट से ज्यादा की तेजी देखने को मिली। और अभी अभी जस्ट कुछ देर पहले एक और बड़ी और धमाकेदार अनाउंसमेंट निकल करके आ रही है Yes Bank की तरफ से। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Yes Bank और ONGC यानी कि oil and natural gas corporation के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है एचबी स्टॉक होल्डिंग्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी कि कल के दिन फ्राइडे के दिन लगभग हमें तीन परसेंट की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला और एक सौ चौबीस रुपए के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो एचबी स्टॉक होल्डिंग्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे डेढ़ रुपए यानी कि एक रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली Dividend वैल्यू काफी ज्यादा अच्छा है और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेकेंड ऑफ अगस्त यानी कि दूसरी अगस्त की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ग्लॉस्टर लिमिटेड। कल के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है पॉइंट सेवन परसेंट के एक पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और एट हंड्रेड एंड थर्टी नाइन रुपीस का कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अगर हम इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो ग्लॉस्टर ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है ट्वेंटी रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे पूरे बीस रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली ये डिविडेंड अनाउंसमेंट भी काफी ज्यादा अच्छा है और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है सेकेंड ऑफ अगस्त की ही रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है जेंसर टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है कल के ट्रेडिंग सेशन में डेढ़ परसेंट से ज्यादा करेक्ट होता हुआ देखने को मिला और सेवन हंड्रेड एंड थर्टी एट रुपीस का कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो जेंसर टेक्नोलॉजीज ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है सेवन रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे सात रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। ये जो डिविडेंड वैल्यू है ना ही ज्यादा अच्छा है ना ही बेकार है, एक एवरेज एक फेयर डिविडेंड कंपनी ने अनाउंस करा है। और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई यानी कि उन्नीस जुलाई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एम एम फोर्गिंग्स लिमिटेड। कल के ट्रेडिंग सेशन में ये कंपनी का शेयर भी डेढ़ परसेंट से ज्यादा करेक्ट होता हुआ देखने को मिला और ट्वेल्व हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ।
अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो एम एम फोरगिंग्स ने जो है यहाँ पे stock bonus अनाउंस करके रखा है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स होंगे वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। और इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई यानी कि 16 जुलाई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है केपीआई ग्रीन एनर्जी लिमिटेड। कल के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है एग्जैक्टली हमें फ्लैट क्लोज होता हुआ देखने को मिला और 1784 रुपीस का कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो केपीआई ग्रीन एनर्जी ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है फाइव इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के पांच शेयर्स हैं तो वो टोटल में दस शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। बेसिकली आपका हर एक शेयर दो शेयर्स में कन्वर्ट होगा, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे डबल हो जाएंगे। और इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो एटीन्थ ऑफ जुलाई यानी कि 18 जुलाई की रहने वाली है। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ONGC यानी कि oil and natural gas corporation. ONGC का जो शेयर है कल फ्राइडे के सेशन में हमें चार परसेंट की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफी ज्यादा शानदार मोमेंटम है। और कंपनी का जो शेयर है टू हंड्रेड एंड एटी एट रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अब ONGC की तरफ से काफी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे ईटी नाउ करके एक काफी जाना माना बिजनेस एनालिस्ट है और ईटी नाउ की जो टीम है इसके अंदर काफी जाने माने टेक्निकल एनालिस्ट और रिसर्च एनालिस्ट मौजूद हैं। अब ईटी नाउ ने जो है ONGC के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो थ्री हंड्रेड एंड टेन रुपीस का दिया है। लगभग टू एटी एट रुपीस से लेके थ्री हंड्रेड टेन रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे ईटी नाउ एक्सपेक्ट करके चल रहा है ONGC के शेयर के ऊपर में। ONGC की एज अ कंपनी अगर हम बात करें, फर्स्ट ऑफ ऑल एक पीएसयू यूनिट है तो इसी चलते गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट यहाँ पे बना रहता है। इसके अलावा आप देखेंगे कंपनी फंडामेंटली एंड फाइनेंशियली भी काफी ज्यादा स्ट्रांग है और लॉन्ग टर्म विजन भी हमें काफी ज्यादा शानदार नजर आता है। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए भी ONGC के शेयर को करंट प्राइस से परचेस करते हैं तब भी आपको एक अच्छे खासे मैसिव रिटर्न्स जो है ये कंपनी का शेयर जनरेट करके दे देगा। पास्ट में ऑलरेडी अपने इन्वेस्टर्स को काफी हद तक काफी अच्छे रिटर्न्स डिलीवर कर चुका है और आने वाले टाइम में भी काफी मैसिव रिटर्न्स देने का पोटेंशियल रखता है। और बाकी अगर हम तीन सौ दस रुपए के टारगेट की बात करें, डेफिनेटली काफी छोटा टारगेट है और आपका एक शॉर्ट टर्म का टारगेट रहने वाला है। तो जरूर से अगर आप लोग चाहें ONGC के शेयर को आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं एंड आने वाले कुछ दिन कुछ हफ्तों के अंदर में ये तीन सौ दस रुपए का जो टारगेट है आपको काफी इजीली अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो जरूर से ONGC के शेयर पे आपकी नजर बना के रखिएगा और अभी के अभी कंपनी के शेयर को आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा।
अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Yes Bank limited. Yes Bank का जो शेयर है कल फ्राइडे के दिन हमें 11% से ज्यादा की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला और 26.67 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफी ज्यादा शानदार मोमेंटम हमें देखने को मिला और Yes Bank की तरफ से एक और पॉजिटिव अपडेट भी आ रही है। बेसिकली कंपनी के क्वार्टर वन रिजल्ट्स तो आ चुके हैं, ये तो पुरानी खबर हो गई। इसी चलते कंपनी का शेयर 11% की तेजी हमें दिखाता हुआ देखने को मिला। क्वार्टर वन रिजल्ट्स काफी अच्छे आए और साथ ही साथ में मैंने तो आपको काफी पहले अपडेट भी कर दिया था कि कंपनी के जो डिपॉजिट्स और लोन्स के अमाउंट है वो काफी हद तक इंक्रीज होते नजर आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं क्वार्टर वन के रिजल्ट्स हमें अच्छे आते हुए देखने को मिलेंगे और मेरे कहने पे जिन भी इन्वेस्टर्स ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया होगा एक अच्छा खासा रिटर्न उन्हें Yes Bank के शेयर पे से मिल गया होगा। अभी मेन चीज ये आ जाती है, ये जो 11% की रैली है इसके बाद क्या हमें और रैली Yes Bank के शेयर पे देखने को मिलेगी या फिर यहाँ से कंपनी का शेयर हमें एक करेक्शन दिखा सकता है। तो देखिए मिंट की एक रिपोर्ट के अनुसार काफी जाने माने रिसर्च एनालिस्ट हो गए, टेक्निकल एनालिस्ट हो गए, इवन काफी बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म्स भी जो हैं ये एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि Yes Bank का जो शेयर है वो लगभग थर्टी टू रुपीस के लेवल्स को टच करता हुआ हमें देखने को मिलेगा। तो लगभग छब्बीस रुपए से लेकर के बत्तीस रुपए तक की एक जो बड़ी रैली है अभी भी करंटली Yes Bank के शेयर पे एक्सपेक्ट करी जा रही है। अब देखा जाए Yes Bank का शेयर डेफिनेटली एक काफी बढ़िया रिवर्सल के ट्रेंड के अंदर में मूव कर रहा है। हालांकि कंपनी का शेयर पहले भी एक बार रिवर्सल के ट्रेंड में आया था, उसके बाद में वापस से करेक्ट होता हुआ नजर आया। अब वापस से जैसे जैसे कंपनी के फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स हमें सुधरते हुए देखने को मिल रहे हैं, उसी अकॉर्डिंग कंपनी का शेयर भी हमें वापस से राइज होता हुआ देखने को मिल रहा है। देखिए ये जो थर्टी टू रुपीस का टारगेट है, हो सकता है इसको अचीव होने में थोड़ा टाइम लग जाए, तो सिर्फ वही कैपिटल आप इन्वेस्ट करिएगा जिसको आप पेशेंटली होल्ड कर पाएं और उतना ही कैपिटल इन्वेस्ट करिएगा जिसके ऊपर आप रिस्क ले पाएं। अब कहने को तो कह लीजिए जितने अच्छे मर्जी रिजल्ट्स आ जाएं, बट कहीं ना कहीं अभी भी Yes Bank का जो शेयर है एक पेनी स्टॉक की कैटेगरी में ही है एंड रिस्क यहाँ पे काफी हाईली इन्वॉल्व है। तो वही कैपिटल आप इन्वेस्ट करेंगे जिस पे आप पूरी तरीके से रिस्क ले पाएं। अपना कोई भी ऐसा कैपिटल आप यहाँ पे यूज मत करिए जिसकी आपको जरूरत हो शॉर्ट टर्म में या मिड टर्म में। तो इस चीज का आपने खास ध्यान रखना है और कहीं ना कहीं रिस्क अभी भी इन्वॉल्व है। थर्टी टू रुपीज तक हो सकता है कंपनी का शेयर आता हुआ देखने को मिल जाए, लेकिन कभी भी एक अच्छा खासा रिट्रेसमेंट, एक अच्छा खासा करेक्शन जो है Yes Bank के शेयर पे आ सकता है। तो इस चीज को ध्यान में रखने के बाद में ही आपका कोई भी इन्वेस्टमेंट करिए। और अगर आप लॉन्ग टर्म विजन रखते हैं लगभग आज से चार पांच साल बाद का, तब यहाँ पे Yes Bank के शेयर्स को आप थोड़ी बहुत अच्छी क्वांटिटीज में परचेज कर सकते हैं, सिर्फ तभी अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर पाएं, बिना बीच में कोई भी विड्रॉल करें। तो इस चीज़ का ज़रूर से ध्यान रखिए। Yes Bank के शेयर को चाहें तो आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं और अगली बार से जब क्वार्टरली रिजल्ट्स आने वाले हों उससे पहले मैं एक वीडियो बनाता हूं जिसके अंदर मैं बताता हूं कि क्वार्टरली रिजल्ट से पहले जो लास्ट क्वार्टर खत्म हुआ है उसके अंदर कंपनी का एक्चुअल में डिपॉजिट्स और लोन प्रोवाइडिंग का क्या अमाउंट रहा है, कितनी ग्रोथ आई है, तो उससे कहीं ना कहीं हमें एक्सपेक्टेशंस मिल जाते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स कैसे आते हुए देखने को मिलेंगे। तो उस चीज़ का आपने ध्यान रखना है एंड आगे से इस बड़े चीज़ को या इस बढ़िया मोमेंटम को मिस नहीं करना है। बाकी Yes Bank के शेयर को अभी भी आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करा जा सकता है और Yes Bank और ONGC इन दोनों कंपनीज के शेयर्स के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेज करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेज कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं। यही कुछ स्टॉक्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, जिन्होंने यहाँ पे Bonus, Split और डिविडेंड अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.